दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि बरसात के मौसम में किस पौधे को softwood cutting से ग्रो किया जाए। हम आप बहुत सारे पौधों को सिर्फ छोटी सी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इस बात की जानकारी होनी ज़रूरी है किस पौधे को हम softwood cutting से ग्रो करें। तो सबसे पहला प्लांट है गुले दाऊदी। इसके पौधे की softwood cutting को लगाई जाती है और बरसात के मौसम में लगाना सही है। बरसात के शुरू में लगाते हैं तो और बेहतर है, आपके पौधे में फ्लावरिंग सीजन के शुरू में ही फ्लावर लग जाएगा। और दूसरा प्लांट है डालिया। इसकी कटिंग को भी हम बरसात के मौसम में ही लगाते हैं और softwood cutting को लगाया जाता है। इसकी कटिंग को आप सितंबर अक्टूबर तक भी लगा सकते हैं और जितना पहले आप लगाते हैं आपको इसका फ़ायदा होगा। विंटर सीजन के शुरुआत में ही पौधे में फ्लावर खिल जाएगा। तीसरा प्लांट है कलेंचू। इसकी आप देसी वैरायटी के कटिंग को भी लगा सकते हैं और हाइब्रिड की भी कटिंग को लगा सकते हैं। इसकी कटिंग को आपको बरसात के मौसम में लगा लेना बेहतर है, क्योंकि जैसे ही मुसलसल बारिश होगी और नमी ज़्यादा होगी तो नमी की अधिकता से इसके प्लांट के गल जाने का खतरा रहता है। लेकिन हाँ, जब आप इसकी कटिंग को लगाएं तो जब ब्रांच को काटें तो काटने के बाद वहाँ पर फंगिसाइड को लगा देना ज़रूरी है। यदि आपने कटे हुए हिस्से पर फंगिसाइड को नहीं लगाया तो आपका मदर प्लांट फंगस के कारण मर सकता है। सिंगोनियम, इसकी कटिंग को तो लगाना बिल्कुल आसान है और बरसात के दिनों में पत्ते के पास से जड़ भी निकल आती है, तो जहां पर जड़ निकली हुई है उसके नीचे से इसे काट देना है और लगा लेना है। मनी प्लांट, इसकी आप सिर्फ एक दो पत्ते की कटिंग को भी लगा सकते हैं, पानी में भी लगा सकते हैं और आप मिट्टी में भी लगा लीजिए। टर्टल वाइन, ये एक हैंगिंग बास्केट प्लांट है। इसकी दो तीन इंच की कटिंग को भी लगाया जाता है और बरसात के मौसम में बारिश के कारण इसके पौधे में जहाँ तहाँ से जड़ निकल आती है तो आप इसे जड़ के नीचे से काट के भी लगा लीजिए। ये भी एक हैंगिंग बास्केट प्लांट है। पत्ता वेरीगेटेड होता है और खूबसूरत दिखता है। इसकी भी softwood cutting लगाई जाती है। किसी भी सैकुलेंट प्लांट की कटिंग को भी आप बरसात के मौसम में लगा सकते हैं और आपको उनकी कटिंग को लगाना भी चाहिए, क्योंकि जैसे ही मुसलसल बारिश होगी, हवा में नमी की मात्रा बढ़ेगी तो ह्यूमिडिटी के ज़्यादा होने के कारण आपका प्लांट जहाँ तहाँ से गल जाएगा। लेकिन जब आप उनकी कटिंग को लगाएंगे या फिर उन्हें पत्तों से ग्रो करेंगे तो नए ग्रो हुए पौधे पर ह्यूमिडिटी की अधिकता का असर कम दिखेगा और पौधा बचा रहेगा। लेकिन हाँ, इनके पौधे में भी जहाँ से भी ब्रांच को काटे, काटने के बाद कटे हुए हिस्से पर फंगिसाइड को लगा देना है और इनके पौधे को बारिश के पानी से बचा कर रखना है।
जेड प्लांट, इसे कटिंग से लगाना बिल्कुल आसान है। इसकी softwood cutting को आसानी से लगा लीजिए। बीगोनिया, इसकी कटिंग को भी बरसात के मौसम में लगा लेना बेहतर है और यहाँ तक कि आप इसकी कटिंग को अगस्त, सितंबर और अक्टूबर तक भी लगा सकते हैं। कोलियस, इसे सीड से भी ग्रो किया जाता है और आप इसे softwood cutting से भी ग्रो कर सकते हैं और आपको ग्रो कर लेना चाहिए। एक पौधे से अनेक पौधे को बना लेना चाहिए। softwood cutting से आसानी से ये ग्रो हो जाता है। इसकी भी कटिंग को आसानी से लगा सकते हैं और ये बरसात का मौसम इस प्लांट की कटिंग को लगाने का बेहतर मौसम है। ये एक हैंगिंग बास्केट प्लांट है और आप इसे ग्राउंड कवर के रूप में भी लगा सकते हैं। हैबिस्कस, जी हाँ, हैबिस्कस की भी softwood cutting को आप लगा सकते हैं, देसी की भी और हाइब्रिड हैबिस्कस की भी कटिंग को लगा सकते हैं। ये एक देसी हैबिस्कस का प्लांट है जिसे मैंने छोटी सी softwood cutting से ग्रो किया था, जो आज एक बड़ा सा पौधा बन चुका है। रंगून क्रीपर, इसकी भी softwood cutting को लगाया जाता है और आप लगा सकते हैं। बस तीन चार पत्तों की कटिंग को लेना है और लगा लेना है। इन सब के अलावा और भी बहुत सारे पौधों की आप softwood cutting को लगा सकते हैं और यह बारिश का मौसम इनकी कटिंग को लगाने के लिए बेहतर है। लेकिन ख्याल रखना है, इन सभी की कटिंग को तभी लगाना है जब आपके शहर में बारिश का मौसम आ चुका हो और दो तीन बारिश हो चुकी हो। अगली वीडियो में मैं बताऊंगा कि पौधे की softwood cutting को कैसे लगाया जाता है, कटिंग की लंबाई कितनी होगी और उसका पोटिंग मिक्स कैसा होगा। तो जानने के लिए इसके बाद वाली वीडियो को भी देख लीजिएगा। दोनों वीडियो का लिंक एक दूसरे के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।